आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे एक और नए वीडियो में। तो आज हम आपको दिखा देते हैं GW 513 गेहूँ, जिसकी अगर बात करें कितने दिनों की अवस्था है तो ये जो अवस्था आप देख रहे हैं ये चौंतीस दिनों का प्लाट है और चौंतीस दिनों के बाद आप कंडीशन देख रहे हैं किस प्रकार से लगा हुआ है। ये देखिए, इसमें टलरिंग भी बहुत बढ़िया हुई है, उसके साथ में आप देखोगे क्लोरोफिल भी बहुत बढ़िया है। और देखिए ये जो बारिश चल रही है ये हमारे जैसे जो खेत हैं इनके लिए तो बहुत बढ़िया है, क्योंकि खेत आप देखोगे थोड़ा सा ऊँट की पीठ जैसा है ऊपर नीचे, तो इसमें क्या पानी थोड़ा सा ज़्यादा लगता है। तो जहाँ आपको दो पानी देना पड़ता है वहाँ हमारे इस वाले प्लाट में या फिर ऐसे जो खेत हैं ऊपर नीचे वाले जहाँ हल्की मिट्टी पाई जाती है वहाँ पर हमको तीन पानी देना पड़ता है। वो जो स्टेज है उसको मैनेज करने के लिए प्रॉपर तरीके से गेहूं का सही उत्पादन लेने के लिए। अभी थोड़ा सा हमारा जो सीड रेट है ये भी बहुत ज़्यादा टाइट है। टाइट कैसा मैं आप सभी को बताना चाहूँगा, इसमें क्या है कि थोड़ी सी भी कटिंग की प्रॉब्लम नहीं थी। गेहूं बिल्कुल जितना जैसे एक क्विंटल पर एकड़ के हिसाब से हमने इसमें सीड रेट डाला है तो जो एक क्विंटल है पूरा हंड्रेड परसेंट जर्मिनेट हुआ है। जो पंद्रह परसेंट जो नहीं जर्मिनेट हुआ था उसको जैसे ही स्प्रिंकलर चलाया, अगर आप हमारे कंटिन्यूस वीडियोस देखते हैं तो उसमें आप सभी को पता है कि हमने इसमें नौ दिनों में, इसमें नौ से बारह दिनों के बीच में हमने इसमें स्प्रिंकलर स्टार्ट कर दिया था। अभी आप देखोगे सीड रेट बहुत ज़्यादा टाइट लग रहा है अभी की स्थिति में, लेकिन इस प्लाट के हिसाब से वो जो मिट्टी है इसके हिसाब से सफिशेंट है, बहुत बढ़िया सीड रेट है और इसका प्रोडक्शन बाकी जो अच्छे अच्छे खेत हैं उनसे भी बढ़िया आने की संभावना है। और ये 513 गेहूँ है, उसके साथ में ये देखिए अभी हमारे क्षेत्र में बात करें कि कौन कौन सी फसलों को ज़्यादा नुकसान हुआ है, तो देखिए हमारा जो हरदा ज़िला है और तहसील सिराली, तो यहाँ पर सभी चीज़ें लगाई जाती हैं। अगर गेहूं की बात करें तो गेहूं का रकबा थोड़ा सा ज़्यादा है, फिर उससे अगर कम देखा जाए तो चने का रकबा है, फिर उससे कम देखा जाए तो मकई का रकबा है, फिर उससे कम अगर देखा जाए तो वेजिटेबल का रकबा है। इस प्रकार से हमारे यहाँ लगभग सभी प्रकार की फसलें लगाई जाती है, मटर भी लगाया जाता है। तो यहाँ जो बारिश चल रही है तो बारिश से कोई ज़्यादा विशेष नुकसान नहीं है, गेहूं के लिए भी कोई नुकसान नहीं है उतना विशेषकर अगर आपका बिल्कुल खेत बराबर है और उसमें आपने अभी तुरंत पानी लगाया है और कंटिन्यू जैसे अगर ये पानी रहा तो थोड़ा सा पीलापन आएगा, क्योंकि इसी कंडीशन में क्या होता है कि ये जो मौसम है अभी अगर मॉइस्चर ज़्यादा रहेगा आपके खेत में तो क्या होगा कि ज़मीन में ऑक्सीजन का सही प्रकार से सर्कुलेशन नहीं हो पाएगा, और ऑक्सीजन का सर्कुलेशन नहीं हो पाएगा तो जो आपका पौधा है ये न्यूट्रिएंट ज़मीन से नहीं उठा पाएगा, ये कंडीशन रहती है। और अगर मकई की बात करें तो मकई तो वैसे भी क्या है बारिश में लगाई जाती है तो उसको तो कोई समस्या है ही नहीं। मकई को जितना पानी मिलेगा उतना कम है, जितना न्यूट्रिएंट दोगे उतना कम है, क्योंकि पौधा इतना बड़ा रहता है, उसको जितना आप खाद दोगे जितना पानी दोगे उतना बढ़िया रहेगा। मकई को फसल को थोड़ा सा भी नुकसान नहीं है। हाँ, थोड़ा सा चने की फसल को थोड़ा सा इफेक्ट पड़ेगा। उसके बाद मटर की अगर बात करें तो मटर में भी थोड़ा बहुत इफेक्ट पड़ सकता है, लेकिन उतना कोई ज़्यादा विशेष नुकसान है नहीं।
उसके साथ अगर वेजिटेबल की बात करें तो थोड़ा सा मिर्च में नुकसान हो सकता है, क्योंकि अभी ओले की अभी कोई समस्या आई नहीं है हमारे क्षेत्र में। पानी गिर रहा है बस, तो पानी से कोई ज़्यादा उतना साइड इफ़ेक्ट है नहीं और कोई ज़्यादा नुकसान है भी नहीं। अभी अगर हर्बिसाइड की बात करें तो इधर आपको उतना ज़्यादा घास दिख नहीं रहा होगा, लेकिन क्या है कि थोड़ा सा बीच में ऐसा लग रहा है कि जो चौड़ी पत्ती घास है वो हो सकता है। तो अभी देखेंगे इसको एक दो दिन और, जैसे ही मौसम क्लियर होगा उसके बाद फिर देखेंगे, क्योंकि हमने इसमें मेटसल्फुरान को आठ ग्राम जो है हमने डाला था डेढ़ एकड़ के समथिंग। प्रति हेक्टर के अगर बात करें तो हमने प्रति हेक्टर के हिसाब से लगभग बारह से तेरह ग्राम डाला था। बाकी अगर देखा जाए तो लगभग लगभग आठ दूनी सोलह और सोलह और चार बीस से पच्चीस ग्राम प्रति हेक्टर के हिसाब से मेटसल्फुरान डलना चाहिए। तो थोड़ा सा हमारी मात्रा जो है वो कम हो गई थी, इसलिए हो सकता है कि इसमें जो सकड़ी पत्ती और चौड़ी पत्ती का जो घास है ये बच जाए। वैसे तो क्या है कि अगर मेड़ की साइड से आप देखते हो तो इसमें तो आपको कोई सा घास बचता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। ये देखिए, ये तो पूरा ख़त्म हो गया है, लेकिन देखते हैं दो चार दिन और उसके बाद फिर कंडीशन देखते हैं। बाकी हमारा जो प्लाट है उसमें सबसे बढ़िया प्लाट मुझे यही वाला लगा, क्योंकि थोड़ा सा जल्दी भी लगा दिया था, उसके हिसाब से भी बढ़िया है। और जिस प्रकार से गेहूं में जो गर्मी हो रही थी उसको देखते हुए अगर हमारे क्षेत्र की बात करें तो गेहूं के लिए तो ये बिल्कुल अमृत वर्षा है, क्योंकि एक तो टेम्परेचर बहुत ज़्यादा था, ऊपर से पानी सही से कवर नहीं हो पा रहा था, और पानी कवर नहीं हो पाने की वजह से क्या है कि गेहूं में थोड़ा सा हिचाव आ रहा था। अब जैसे ही मौसम में ठंडापन आया, पानी मिला बिल्कुल स्प्रिंकलर जैसे। और लास्ट नाइट की अगर बात करें, सुबह से, जैसे आज एक नवंबर की तारीख है तो एक नवंबर को सुबह से लाजवाब पानी गिरा है, तबीयत से बिल्कुल आल से आल मिल गई है और तबीयत से पानी गिरा है। तो ऐसी कोई सी फसल नहीं है जिसमें कि पानी नहीं हुआ हो, पर्याप्त पानी हो चुका है। अभी बिल्कुल सबके टीन टप्पर, सारी मोटर फोटर सब बंद है दुनियादारी। अब सिर्फ एक ही चीज़ के रास्ता देख रहे हैं सभी किसान, मौसम खुले, बढ़िया तबीयत से तबीयत से हर्बिसाइड डालें ताकि जो घास है गेहूं का वो थोड़ा सा कंट्रोल हो जाए। पैंतीस दिनों तक आपको कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। गेहूं में आप पैंतीस दिनों की अवस्था तक आराम से आप उसमें हर्बिसाइड का उपयोग कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। पैंतीस दिनों की अवस्था तक आराम से आप हर्बिसाइड का उपयोग कर सकते हैं। बीस से पैंतीस दिनों में कभी भी आप हर्बिसाइड का उपयोग कर सकते हैं।